हेलो फ्रेंड्स, अब जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ ये टॉपिक इंटरव्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंटरव्यू में ये ज़्यादातर पूछा जाता है और अगर आपने अच्छे से इसे बता दिया तो इंटरव्यू इंटरव्यूअर भी इम्प्रेस हो जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ आज event loop in JavaScript. तो मैं JavaScript में Event Loop क्या होता है, कैसे वर्क करता है, वो आज डिस्कस करूंगा। तो एक Event Loop नोड जेएस में बैकएंड के लिए भी होता है, Node JS event loop in Node JS. तो मैं नो वो डिस्कस नहीं करने वाला हूँ, उसका फ्लो कुछ अलग होता है, उसको मैं तब डिस्कस करूंगा जब नोड जेएस कवर करूंगा। ठीक है, अभी हम JavaScript में बात करते हैं। ठीक, तो आइए चलते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ देखिए डेफिनेशन लेकर भी लिख रखी है यहाँ पे अच्छी अच्छी, जैसे micro task queue, call back, mutation observer, starvation. ठीक है, इस तरह से डेफिनेशन ये आप वीडियो पॉज करके बाद में देखिएगा जब मैं पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लूंगा यहाँ पे। ठीक है, चलते हैं यहाँ पे। अब देखिए JavaScript का कोई भी हमारा कोड होता है, ठीक है, तो मैं कोई यहाँ पे जाता हूँ और एक कोड यहाँ पे लिख लेता हूँ। जैसे ये कोड है मेरा कंसोल डॉट लॉग स्टार्ट, ठीक है, और यहाँ पे लेता हूँ set time out. Set time out एक ग्लोबल फंक्शन है, इसमें एक कॉल बैक फंक्शन लेता है ये कॉल बैक फंक्शन, और कितने टाइम में, मान लीजिए पाँच सेकंड के बाद एग्जीक्यूट होना है, कंसोल डॉट लॉग प्रोसेसिंग। ठीक है, और यहाँ पे ले लेते हैं हम कंसोल डॉट लॉग एंड। ठीक, ये ले लिया मैंने कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे लिया। अब देखिए ये मेरा कुछ कोड है, अब ये मेरा कैसे एग्जीक्यूट होगा। तो जब भी मेरा कोई कोड एग्जीक्यूट होता है तो वो किस में होता है, मैं पहले ही अपनी Advanced JavaScript की सीरीज में बता सकता हूँ, बता चुका हूँ कि कॉल स्टैक एक हमारे पास होता है, कॉल स्टैक, इसे फंक्शन कॉल स्टैक भी बोलते हैं, काफी इसके नाम होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, ठीक, जो भी स्कोप होता है वो यहाँ पे आ जाता है इस तरह से एग्जीक्यूशन के लिए। तो ये जो हमारा सेट टाइम आउट है, ये सेट टाइम आउट क्या है, वेब एपीआई है। वेब एपीआई किसे बोलते हैं, जैसे कि ग्लोबल हमारा ऑब्जेक्ट होता है विंडो, उससे अटैच होते हैं काफी फंक्शंस, वेरिएबल, ये सब हमारे अटैच होते हैं। तो ये जो सेट टाइम आउट है ये भी उसी से अटैच है। ठीक है, तो ये सब एक वेब एपीआईज कहलाते हैं। ठीक, वेब एपीआईज। अभी वेब एपीआईज क्या क्या है मैं आपको बताता हूँ।
देखिए यहाँ पे वेब एपीआई दी हुई है, एक तो डोम एपीआईज यहाँ पे हैं, ठीक है। अब डोम एपीआईज क्या होते हैं, जैसे कि हमारी इवेंट होती है कि on click, on, on click पे हमें कुछ करना है, माउस ओवर पे हमें कुछ करना है, तो ये इवेंट जो होती हैं ऐड इवेंट लिसनर से हम जो है बाइंड करते हैं डोम एलिमेंट को, तो ये कहलाती है डोम एपीआई। फिर सेट टाइम आउट जो टाइमर फंक्शन होते हैं, ठीक है, कि कितने टाइम के बाद ये सेट इंटरवल, कितने इंटरवल पे ये एग्जीक्यूट होने चाहिए। फिर एक होता है फेच मेथड। फेच मेथड किस लिए यूज होता है कि हमें मान लीजिए कोई रिक्वेस्ट भेजनी है सर्वर पे, वहां से डेटा लाना है, तो इस तरह से हम यूज करते हैं। फिर होता है हमारा लोकल स्टोरेज। लोकल स्टोरेज हमें कोई डेटा जो है वो जो हमारा ब्राउजर है उसमें सेव करना है, ठीक है, कि हम आगे यूज कर सके। कंसोल, कंसोल में कुछ प्रिंट करना है हमें। और लो, लोकेशन मतलब यूआरएल की डिटेल रखता है, विंडो डॉट लोकेशन, लोकेशन तो मतलब रिडायरेक्ट करना है या हमें ब्राउजर की कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए। तो ये सारी इस तरह से बहुत सारी होती हैं, मैंने कुछ यहाँ पे ली हैं, ये सभी होती है हमारी वेब एपीआईज, ठीक। तो इसी तरह का कुछ काम होता है हमारी वेब एप्लीकेशन में, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ से अभी सेट टाइम आउट का काम हो रहा है, ठीक है। तो सेट टाइम आउट का काम होगा, जब सेट टाइम आउट हमारा कॉल होगा तो ये कोड पे चलते हैं। जब ये कोड एग्जीक्यूट होगा तो सबसे पहले ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक, ये एग्जीक्यूट हुआ और उसके बाद ये कोड जो है, ये पहली वाली लाइन एग्जीक्यूट हुई, यहाँ पे आई, एग्जीक्यूट हो गई, लेकिन जो सेट टाइम आउट वाली जो लाइन है, ठीक है, तो वो, वो हमारी कहाँ पे सेव हो जाती है, वो हमारी सेव हो जाती है ब्राउजर में, मेमोरी में सेव हो जाती है। जैसे ही पांच सेकंड उसके हुए तो वो हमारी यहाँ पे आ जाती है। कॉल इस, इसे बोलते हैं कॉल बैक क्यू, ठीक है, कॉल बैक क्यू। तो इस कॉल बैक क्यू में यहाँ पे आ जाती है सेट टाइम आउट की, ठीक है। इस कॉल बैक क्यू और इस कॉल स्टैक के बीच में यहाँ पे, यहाँ पे वर्क करता है इवेंट क्यू, event loop, ठीक है, और ये क्या है, कॉल स्टैक, ठीक है। इस कॉल स्टैक, ये जो event loop यहाँ पे क्या वर्क करता है, ये क्या देखता है, क्या अब मेरा कुछ ये, ये, ये एक वोचर का काम करता है। ये क्या देखता है, कॉल स्टैक में क्या अब कुछ एग्जीक्यूट हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है, ये एम्प्टी है, तो ये चेक करता है कि कॉल बैक क्यू में कुछ है एग्जीक्यूट होने के लिए। अब मान लीजिए पांच सेकंड के बाद यहाँ पे आता है सेट टाइम आउट, ठीक है, सेट टाइम आउट का जो कंटेंट था, अब ये पांच सेकंड के बाद इसको को जो event loop है, ठीक है, इसको नोटिफाई हुआ, ये इधर चेक किया इसने कॉल स्टैक में नहीं है, तो इसे पिक करके यहाँ से यहाँ पे मूव कर देगा एग्जीक्यूट होने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, कि पहले हमारी ये लाइन एग्जीक्यूट होगी, ये हमारी ब्राउज़र में मेमोरी में सेव हो गई, पाँच सेकंड के बाद ये आएगी, तो उससे पहले ये एग्जीक्यूट कर देगा वो, ठीक है। क्यों क्यों कर देगा उससे पहले ये एग्जीक्यूट? क्योंकि अभी तक ये कॉल स्टैक में नहीं आई थी। कॉल स्टैक में एक तो पहली लाइन तो यहाँ पे आ गई कॉल स्टैक में, और जो दूसरी लाइन थी यहाँ पे थी कॉल बैक क्यू में, लेकिन कॉल बैक क्यू में अभी सेट टाइम आउट वाला कोड नहीं आया, वो आएगा पाँच सेकंड के बाद, फाइव सेकंड के बाद आएगा, ठीक है। तो उससे पहले इसे कौन सी लाइन मिल गई, एंड वाली लाइन मिल गई ये, तो ये एग्जीक्यूट हो गई, ठीक है। एक तो ये काम होता है। तो यहाँ पर बेसिकली जितने भी ज़्यादातर, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे गया, जितनी भी वेब एपीआईज हैं, ठीक है, जैसे कि लोकल स्टोरेज, कंसोल, लोकेशन, ठीक है, set time out, set interval, ये सब एग्जीक्यूट होते हैं। DOM APIs, on click, callback function ज़्यादातर जिनमें होते हैं वो यहाँ पे आती हैं, ठीक है। अब बात आती है फेच, जो फेच है मेथड, जो हमें क्या है सर्वर से डेटा लाना है, ठीक है। तो जब ये फेच एपीआई वाली एग्जीक्यूट होती है, ठीक है, सर्वर से कोई डेटा हमें लाना है, सर्वर से कोई डेटा लाना है, तो इसके लिए एक और क्यू कॉल होती है, उसे कहते हैं माइक्रो टास्क क्यू, ठीक है, माइक्रो टास्क क्यू, ठीक। इसको एम क्यू कर लेता हूं मैं, एम क्यू। एक क्यू और होती है माइक्रो टास्क क्यू। जैसे मान लीजिए यहाँ पे तो हमारी वेब एपीआई हुई थी पहले सेट टाइम आउट, अब क्या है यहाँ पे मैं यहाँ पे जाता हूँ और एक और यहाँ पे कॉल हो रही है, इसमें कोई यूआरएल है जिससे मुझे सर्वर से डेटा निकालना है, ठीक है, सर्वर से डेटा। अब ये तो पाँच सेकंड में एग्जीक्यूट होगी, ठीक है, और ये भी जब डेटा सर्वर से निकलेगा वो भी कुछ टाइम लेगा, तो इसमें डेटा निकालने के लिए इसमें हमें प्रोमिस का यूज करना पड़ेगा कि प्रोमिस रिजोल्व हो, तो ये भी कुछ टाइम लेगी, ठीक है, कुछ टाइम लेगी। अब मान लीजिए ये लेती है दो सेकंड, दो सेकंड, और ये ले रही है पाँच सेकंड, ठीक है। तो कौन सी वाली पहले एग्जीक्यूट होगी, ये वाली एग्जीक्यूट होगी, तो मैं इसको ले जाता हूं यहाँ पे, तो फेच वाली यहाँ से आ गई, ठीक, और यहाँ से एक आ गई सेट टाइम आउट वाली। तो अब देखिए ये दो सेकंड ले रही थी, दो सेकंड ले रही थी, और यहाँ पे पाँच सेकंड ले रही है। अब मान लीजिए ये दोनों एक ही टाइम पे हैं, इससे पहले जो कोड ये एग्जीक्यूट हो रहा है ये थोड़ा टाइम ले रहा है, अब दोनों एक एक टाइम पे हैं, ठीक है। मान लीजिए ये भी ये भी वेट कर रही है फाइव सेकंड तक और फाइव सेकंड पे ये भी आ गई। अब बताइए अब कौन सी वाली को Event Loop लेगा? तो Event Loop प्रेफरेंस देता है जो माइक्रो टास्क क्यू है, माइक्रो टास्क ये क्यू जो है इसको प्रेफरेंस देता है, पहले इसमें चेक करेगा क्या इसमें कुछ है, अगर इसके अंदर है और कॉल स्टैक एम्प्टी है तो इसको यहाँ पे भेजेगा कॉल स्टैक के पास एग्जीक्यूट होने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे इसको बाद में प्रेफरेंस देगा। अब मान लीजिए ये दोनों फाइव फाइव सेकंड पे थी और इसको एग्जीक्यूट होने के लिए यहाँ पे टेन सेकंड लग जाते हैं, तो जो हमारा सेट टाइम आउट है वो तो फाइव सेकंड में कॉल होना चाहिए, लेकिन ये कॉल कैसे होगा, ये तो यहाँ तक पहुंचा ही नहीं, कॉल स्टैक में जहाँ एग्जीक्यूट होना है वहां पहुंचा ही नहीं है। जब वहां तक गया नहीं है और ये दस सेकंड ले रहा है तो फाइव प्लस टेन कितने कितने टाइम बाद ये एग्जीक्यूट होगा, फिफ्टीन सेकेंड, ठीक है। तो हम ये सोचते हैं कि हमारा जो सेट टाइम आउट है, सेट टाइम ये हमेशा फाइव सेकेंड अगर जो टाइम दिया है उसके बाद ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये डिपेंड करता है कि उससे पहले, मान लीजिए इससे पहले या तो कॉल स्टैक में कोई कोई हमारा टास्क है, ठीक है, जो एग्जीक्यूट होना है उस पर डिपेंडेंट करेगा, और माइक्रो टास्क क्यू में अगर कोई टास्क है उस पर भी डिपेंडेंट करेगा, क्योंकि पहले प्रेफरेंस इसकी है और इससे पहले यहाँ पे कोई और है तो उसकी प्रेफरेंस है, ठीक है। और उन दोनों को मान लीजिए दस सेकंड लग गए एग्जीक्यूट होने में, इसका तो चांस बाद में आएगा फिर, तो ये तो डिले हो गया ना। तो कभी भी सेट टाइम आउट भी अपने टाइम पे एग्जीक्यूट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, उसकी प्रेफरेंस क्या है एग्जीक्यूशन की उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दो चीजें पता चली हैं कि एक तो माइक्रो टास्क क्यू जो है उसको पहले एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, और जो कॉल स्टैक क्यू है उसको बाद में एग्जीक्यूट करेगा। अब देखिए इसके लिए इसे टेन सेकेंड वेट करना पड़ रहा है, तो इसको बोलते हैं स्टारवेशन, ठीक है, कि स्टारवेशन बोलते हैं कि मतलब एक इसमें मान लीजिए दस टास्क है, माइक्रो टास्क क्यू में दस टास्क है। अब इन दस टास्क को एग्जीक्यूट करने के लिए दो, दो यहाँ से दो मिनट लगती हैं, तो दो मिनट तक ये सारे टास्क जितने भी इसमें है कॉल बैक क्यू में, ये तो वेट करते रहेंगे ना। अब ये वेट करते रहेंगे तो इसके लिए क्या हो गया, ये स्टारवेशन की कंडीशन हो गई। मैंने देखिए यहाँ पे डेफिनेशन आपको सब दे रखी है स्टारवेशन, ठीक है। यहाँ पे देखिए thread make shared resources unable for long time, ठीक है। ये जो शेयर्ड रिसोर्सेज हैं कॉल कॉल बैक क्यू में, ये अनेबल हो जाते हैं एग्जीक्यूट होने के लिए, मतलब काफी टाइम तक इन्हें वेट करना पड़ता है, वो सिचुएशन कहलाती है स्टारवेशन, ठीक। अब मैंने यहाँ पे ये भी दे रखा है कि कॉल बैक क्यू क्या होती है, माइक्रो टास्क क्यू क्या होती है, ठीक है। अब यहाँ पे आता है एक म्यूटेशन ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर, ये क्या होता है, तो ये इंटरफेस है, इसके पास क्या एबिलिटी होती है कि जो भी हमारे डोम में चेंजेस होते हैं उसे वाचर का काम करता है। तो यहाँ पे यहाँ पे जो हमारी माइक्रो टास्क क्यू है, इसके अंदर दो तरह के, के टास्क इसमें जाते हैं। एक तो प्रोमिस बेस, जैसे सर्वर पे एचटीटीपी रिक्वेस्ट गई डेटा लाने के लिए, ठीक है, तो उसमें प्रोमिस लगेगा, प्रोमिस रिजोल्व होगा तब डेटा आएगा, या तो उसे प्रोमिस से यूज कर लें या एसिंक अवेट से। एक दूसरा हमारा जो होता है वो म्यूटेशन ऑब्जर्वर, मतलब कि अगर हमें कुछ अपने डोम में चेंजेस करना है, कुछ करना है, तो इस तरह का जो काम होता है, कोई फंक्शन में कुछ हम करा रहे हैं जेएस में, वो भी यहाँ पे आता है। तो इन सबको, इसको पहले प्रेफरेंस मिलती है, किससे पहले, कॉल बैक क्यू से, ठीक, ये क्लियर हो गया। तो Event Loop क्या करती है, Event Loop बेसिकली ये करती है, प्रेफरेंस सेट करती है कि कौन सा टास्क कब एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। जो हमारी क्यूज हैं, call back queue, micro task queue, उनसे उनका प्रेफरेंस सेट करती है, उनका एग्जीक्यूशन ऑर्डर सेट करती है और उनको मूव कराती है क्यू से कॉल बैक कॉल स्टैक में, इस कॉल स्टैक में मूव कराती है एग्जीक्यूशन के लिए। तो ये काम होता है बेसिकली यहाँ पे Event Loop का, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो गया है, क्या होता है Event Loop, डेफिनेशन है, आप इसको सभी डेफिनेशन को एक बार पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और वेब एपीआईज भी आपको पता चल गया है, ठीक है। तो ये इनफ है, इतना इनफ है Event Loop को बताने के लिए कि Event Loop करता क्या है, ठीक है। इसमें एक चीज आपको क्लियर ये भी हो गई है कि सेट टाइम आउट जो हमारे ये जो ग्लोबल फंक्शंस होते हैं, ठीक है, इनमें जो हमने टाइम दे दिया, हम सोचते थे कि five second, two second, three second में ही ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसको हटा देता हूँ, अगर मैं टाइम को जीरो कर देता हूँ, जीरो, ठीक है। अभी देखिए, अभी जैसे मैंने टाइम को यहाँ पे लिया फाइव थाउजेंड, तो अभी आउटपुट क्या आएगा मेरा, पहले आएगा स्टार स्टार्ट, फिर आएगा एंड, और फिर आएगा ये प्रोसेसिंग कंसोल में, ये तीनों आएंगे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे जीरो कर दूं तो फिर क्या आएगा, फिर भी यही आएगा, क्योंकि ये जीरो जब यहाँ पे आ गया, सेट टाइम आउट में हमने रखा, तो ये कॉल बैक फंक्शन होगा। जब ये कॉल बैक फंक्शन इसके अंदर है तो इसको क्या करेगा, इसको मेमोरी प्रोवाइड करने के लिए जब ये प्रोसेसिंग के लिए जाएगा तो उससे पहले ये, ये क्यू के अंदर चला जाएगा, console dot log end, console, console log end, ये हमारा क्यू में चला जाएगा और ये आएगा इसके पीछे, तो इसलिए ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो जीरो दें, कोई टाइम ना दे तो भी जीरो ही लेगा। तो इस तरह से ये एक आउटपुट टाइप का क्वेश्चन भी आपका ऐसा पूछा जा सकता है, ये मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया, ठीक है।
तो Event Loop में मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है जो फ्रंट एंड के लिए है। अगर आप इस तरह से समझाएंगे कि Event Loop जो होता है मीडिएटर होता है, हमारा जो कॉल स्टैक होता है और जो और जो हमारी क्यूज होती हैं, जो माइक्रो टास्क क्यू होती है और कॉल बैक क्यू होती है, ठीक है, तो उनमें जो हमारे स्टफ होता है, जो भी हमारे टास्क होते हैं, उनकी प्रेफरेंसेस सेट करती है, उनको मूव करती है क्यू से उनके ऑर्डर के बेसिस पे कि क्या एग्जीक्यूट होना चाहिए, ठीक है, और स्टारवेशन क्या होता है, तो सारी चीज़ आप एक्सप्लेन कर देंगे तो आप अच्छे से इंप्रेस कर पाएंगे इंटरव्यू में, ठीक है। तो इससे बढ़िया कोई एग्जाम्पल या कोई नहीं हो सकता है। और अगर आपको Event Loop समझ में आ गया तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मुझे समझ में आ गया, ठीक है। और नोड जेएस के लिए भी अगर आप चाहते हैं कि Event Loop नोड जेएस के लिए भी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उसके लिए भी वीडियो देता हूँ। Okay, thank you for watching, please connect with me for more videos.